हालो फ्राइंट्स मेरा नाम है सिकंदर मंसूरी तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रिवीव करेंगे वलपुल ट्रिपल जोर रफिएक्टर तो दोस्तों वीडियो स्टाट करते हैं उससे पहले करने जाता हूं दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अपनी चैनल को सब्सक्राइब केजिए मेरे देगे इंफोर्मेशन जानकरी जरासी पे अच्छी लगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना तो अगर आप चैनल सब्सक्राइब करते हो वीडियो को लाइक करते हो तो हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए इस तरह की नह इसे तो आपको अलग अलग कैपसेटी में यह मोडल मिल जाएगा मार्केट में इजिली जैसे के 240, 260, 330 फिलाल जो मैं आपको यह वीडियो में जो फ्रीज दिखा रहा हूं इसकी कैपसेटी है मैक्सिमम् फ्रीज जो होता है दोस्तो वेजिटेबल ड्रोवर ही ओपन होता है उसका बेनेफट बेनेफिड दोस्तो कैसे यह तीन की सेपारेट पार्ट देंगा एड्वांटे जो अपको इसदे निकालनी है तो आप चिर वेजिटेबल का दोर ही खोल के इसे एनर्जी गॉन अलिए दोस्तों का यह का इसका दिखातें गा इसका निए लिए इसका स्थेजन को मिल जाता है और अंदर के बीज का अपको मिल जाता है कि नोब जहां तक दोड़ के पर ब्रेशर का तेंपरेचर कंट्रोल कर सकते हो दोर जो रेक दिये है वह भी काफी अच्छे है एक बड़ा ररेक मिल जाय गया और अपर के चोटार रेक मिल जाता है और और अगी के तरफ एर बुस्टर है यह देखे कि दोस्तों नॉब्स यहां से आप तेंपरिचर कंट्रोल कर सकती हो मिनिमम, माक्जिमम और आगी के तरफ एक वेंट डियाबाई ताकि फीर्जर के अंदर जो कूलिंग है काफी समी तक मैंटेन रहे और दोस्तों जो वल्पुल के फ्रीज है दोस्तों आश्टेस आइस मेकिंग में काफी यादा फैमस है यानि वल्पुल के फ्रीज में आपको काफी यादा फास्टेस आइस मेकिंग मिल जाती है यानि आपको आइस जमानी है या आपको आइस क्रिम जमानी है तो वल्पुल के फ्रीज में फट फट कुईक आइस मेकिंग हो जाती है दोस्तों यह है ट्रिपल दोर का फ्रीज सेक्षेन उपर की तरफ आपको मिलता है यहां पर चिलट रहे जहां पर आपको दूद दही डेरी जो भी चीज बटर चीजे रखनी है रख सकते हो और यहां पर उपर की तरफ क अउदक एलड की जायं से टो इसका फैल पर नव जायं से उसका कुलींग टेंपरेचर मेंटेन कह सकते हो quality काफी जबरदस है और हेवी लोड भी रखोगे तो कुछ फरकनी पड़ेगा ये ऐ दोस्तो एर बूस्टर वेंड ये क्या काम करता है दोस्तो आगी की तरप एर फ्लो करता है पिछे की तरप से तो कुलिंग आई रही है लेकिन आगी की तरप से एर डोस्तो आफ दिखाते हैं आपको वच्टवा बासकेट की बात करेंगेर है तो यह अखलिज के दिखाते हैं आपको वझेटीवल बासकेटर की बात करेंगे तो विपार δενर निकल है talman करने इसमें आपके काफी सारी सबजिया और फल फ्रूट सानी से आ जाएंगे मतलब इतना बड़ा साइज के विटेवल बास्केट है और दोस्तो इस विटेवल बास्केट में आपको जियो लाइ टेकनोलोजी और माइक्रो ब्लक टेकनोलिजी आती है उसका बेनिफिट यह होता है डोस्तो इस longest फ्र्सका मोडन लंबर और बाइंगि लिंक मैंने स्वीडियो के डिस्क्रैप्षेन ले दिया है जाए चखनेचये अलग अलग कैप्सीटी में मैंने जो मोडन लंबर है और उनकी बाइंग लिंक है मैने ए इस वीज्टेवल के दिस्क्रैप्रइट कर दी है औ आप बोल सकते हो, old is gold, यानि old technology वाला compressor है, without inverter वाला, यानि वो एक variable speed बे काम नि करता है, एक fixed speed बे काम करता है, तो maintenance फिरी है, ये समझ लीजी आप, दोस्तों, वल्पूल की triple door की ये सीरीज है, दोस्तों, काफी अधा successful सीरीज है, आप सक इस सीरीज में कोई कंप्लेंट नहीं ह इसलिए ये सीरीज दोस्तों, 10 से 12 साल होगे, ये सीरीज कंटीनी हुए, दोस्तों, इस फिरीज के अंदर ना, order mixing भी नहीं होती है, यह smell mixing, मालने जी, आपने फिरीज के अंदर केक रखा है, और आपके फिरीज में कान्दे भी रखेंगे, तो कान्दे का जो स्मेल है, दोस कैसा लगा, प्लीज आपकी राय मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए, मैं आपकी राय जरूर जानना चाहूंगा, और हाँ दोस्तों, अगर आपको अभी भी कुछ भी क्वाईरी है, डाउट ए, कन्फूजन है, तो दोस्तों, आप उसे कमेंट बॉक्स